अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज हम बनाएंगे चावल और Gajar Kheer। चलें स्टार्ट करें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें मेरे पास दो किलो दूध है। ये मैंने वेइंग स्केल में किया है मेजरमेंट इसका। मेरे पास ये फुल फैट मिल्क है, इसको मैंने उबाली डलवानी है। इसमें हम डालेंगे पाँच अदद हरी इलायची, ये मैंने कूट ली थी। जब इसे बॉयल आ जाएगा फिर मैं आपको बाकी का काम बताती हूँ। उबाल आने तक इंतज़ार करते हैं। अब दूध हमारा उबल गया है, सिर्फ छः मिनट लगे इसे बॉयल होने के लिए। ये मेरे पास चावल हैं दो सौ ग्राम, जिन्हें मैंने चार घंटे पहले धोकर पानी में भिगो कर रख दिया था। अब ये डालने लगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने हाई फ्लेम में रखा हुआ है। जब ये उबल जाएगा तो हम इसे कवर करके गलने के लिए रख देंगे। ये देखें, उबलने के बाद पूरा एक घंटा लगा है इनको मिक्स होने में, चावल मिक्स हुए हैं। अब हमें चाहिए तीन सौ ग्राम गाजरें। चावल हमें हमारे दूध में मिक्स हो गए, दूध अलहदा नज़र नहीं आ रहा, लेकिन हमें गाजरें जो सी हैं वो बहुत ज़्यादा गलानी नहीं है। बिस्मिल्लाह। हाई फ्लेम पे करके इस पे आपने ये ख्याल रखना है, जब आप खीर रखें तो हमेशा उसका ख्याल रखें, ये ना कि आपने रख दिए अंदर जाके बैठ गए, उसे बार बार चमचा हिलाते रहें ताकि खीर जो सी है तले के साथ ना लगे। ये देखिए अब मिक्स हो गई है। मैंने पहले दो किलो दूध डाला था, अब मुझे अंदाज़ा होगा कि और कितना चाहिए, क्योंकि बाज़ चावल ज़्यादा दूध लेते हैं, ज़्यादा फूल जाते हैं, बाज़ चावल जो थोड़े फूलते हैं, तो ये मेरे चावल ज़्यादा फूले हैं। अब मैं इसमें उबला हुआ एक किलो दूध और डालूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह। जब भी आप कोई चीज़ भी गर्म चीज़ में डालें, पानी या दूध डालें, उसको हमेशा उबला हुआ डालें। अब ये जब उबल जाएंगे चावल और गाजरें, तो फिर मैं इसे अबाउट दस मिनट के लिए ढक के फिर मैं आपसे मिलती हूँ। अब ये देखें पूरे दस मिनट हुए हैं। जब गाजरों को उबाली आई थी उससे बाद मैंने टाइम काउंट किया, दस मिनट हुए। लो गैस में मैंने रखा था, जब ये उबल गई थी तब उसे लो गैस में रखा था। ये देखें साइड से ये सब उतारते रहें, क्योंकि ये इसमें रबड़ी का मज़ा आता है। ये देखें जितना भी है आपके साइड में दूध, साइड में दूध जमा हुआ उसे सब उतारते रहें। ये देखें अब अब आपने इससे ज़्यादा थिक नहीं करनी, क्योंकि जब आप ठंडा कर लेते हैं खीर को तो वो ज़्यादा थिक हो जाती है। अब हमने करना है लास्ट थिंग, मैंने लिया है एक कैन जिसमें तीन चार सौ ग्राम कंडेंस मिल्क है। इस स्टेज में मैं चीनी चीनी हमेशा जिनसे जो कुछ भी आप डालें sweet थिंग एंड पर डालें। गैस हाई करें, इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। ये वाला जो स्टेज है ना, अब हमारे बिल्कुल बिल्कुल रेडी। पाँच मिनट हमें और लगेंगे एक चमचा चलाते हुए, जब तक कि ये दूध घुल जाए। अब इसमें एंड पर क्वार्टर टी स्पून नमक डालना है। नमक से उसकी टेस्ट ज़्यादा अच्छी हो जाती है, फ्लेवर सारे आपको मिल जाते हैं। इस स्टेज पे मेरे लिए तो ये ठीक हो गया मीठा, लेकिन इस स्टेज पे आप चख लें, अगर आपको ज़रूरत है आप और डाल लें। लेकिन क्योंकि गाजरें भी मीठी थी, आगे एक डब्बा मैंने जो है वो कंडेंस मिल्क का डाला है, तो हमें ज़रूरत नहीं है। बस हमने उबलने तक इंतज़ार करना, उसके बाद मैं गैस बंद करके थोड़ा सा इसे ठंडा करके फिर डिश आउट करूँगी। ये बहुत अच्छा तरीका है नाजरीन बच्चों को खिलाने के लिए। मैं वैसे पसंद करती हूँ कि इसमें किशमिश डाली जाए। हम बचपन में अपने घर में बहुत ज़्यादा खाते होते थे और जब ससुराल गए वो लोग भी खीर बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। सो ये मेरी फेवरेट है। ये देखें अब उबल रहा है, थोड़ा थोड़ा नज़र आ रहा है, आपको बबल नज़र आ रहे हैं। बस अब मैं इसे बंद करके थोड़ी देर अनकवर रखूँगी ताकि थोड़ा ठंडा हो जाए, फिर डिश आउट करती हूँ। देखें नाजरीन, ऑलमोस्ट खीर ठंडी हो गई थी जो मैंने अब डिश आउट कर दी है। अब हम टेस्ट करके बताते हैं आपको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें कितनी कितनी थिक हो गई है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेरी टेस्टी। कैसी है?
Mmm, yum, it tastes really good, mashallah.
very tasty, Very tasty. हर चीज़ गाजरों की आपको टेस्ट आ रही है और कंडेंस मिल्क कितनी अच्छी टेस्ट है,
Nice. Creamy.
Creamy है। और आप डबल क्रीम डाल सकते हैं अगर आप प्रेफर करते हैं, लेकिन मैं नहीं पसंद करती डबल क्रीम, इसलिए मैंने सिर्फ condensed milk डाला।
I think it gets too heavy then. This is like, but this is like good.
लेकिन कुछ लोग पसंद करते हैं ना।
Like it's not too heavy, it's not too sweet. Tastes good, mashallah.
नाजरीन, I hope आप ज़रूर ये ट्राई करेंगे और अगर आप अप्लाई करें अपनी फैमिली के साथ शेयर करेंगे मेरी इस recipe को और इन्जॉय करेंगे। और प्लीज़ हमें अपनी दुआ में याद रखना और हम भी आपको अपनी दुआ में याद रखेंगे और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।